अज़ो एवरीवन कैसे हैं आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे तो चले स्टार्ट करते हैं आज की रेसीपी आज ना कटहल और आलो की सबजी बना तो मैं अच्छे साज की डाल रहे हूं तो सबसे पहले न मैंना अलो की चील लिया उस ने एक फोक से ना इसमें ना आपके रखे थी ना ऐसको उसी तेल में डाल के फ्राइ कर लेना है अब मैंसमें नमक डालूँगी ताकि ना कटाल में नमक अच्छे से चला जाए तो इसको अच्छे निकल बेंदा अब एक कुकर चढ़ाएंगे है ना कुकर में मैंने वीडियो शूट करना भूल गया है तो आप लोग ने इसमें ऑईल डाल ले है ना कुछ खारेगर मसाल तेज पत्ते दो लाल मीड्स है ना और प्याज डालके इसको फ्राई कर लेना है और जो पेस्ट बनाय मसाले और नमक टेस्ट के नुसार डालके इसको फ्राई कर लेना है तो इसमें थोड़ा सा पानी की कमी है मसाला जले इसलिए मैं इसमें थोड़ा पानी डाल रही हूं तो इसको पानी डालके अच्छे से मिला लेना है और अच्छे से मिलाके इसको कवर कर देना है ताकि मसा टमाडर ने टमाडर अच्छी मैं परणूम तेड़ तो ऑप्तिंगे रोड़ने में दूम स्माडर में छोड़ा लूजुए कि अलूब आलो तो टमाडर प्रणूम स्टावल लेगा, तो अब कर दिया कि अपर ने टिया है यहां शुम ने पर आलो कर दो चलते तो टमाडर भी तो अब ने इसमें डाल देना है तो देख सकते हैं मैं इसमें पानी डाल रही हूं और पाइन डाल के न अच्छे से मिला लेना है और मिलाने के बाद न इसको कवर कर देना है और कवर करने के बाद न इसको तीन सीटी आने देना है मिडियम फ्लेम पे अब तो देख सकते हैं क किसी दिया गया है और सेबजी रेडी है तो आप पुलाओ के साथ चाओ